फिरी सिलाई मशीनी ओजना दोजार चोईस अपलाई ओनलाई फिरी सिलाई मशीनी ओजना के मादेम से सरकार महिलाओ को आतम निर्बर बनाने के लिए एक मौका दे रही है दरसल सरकार के दोवारा नीसलुक सिलाई मशीन वितरनी ओजना सुरू की जा रही है जिसके अंतरकत महिलाओं को सिलाई मसीन खरीदने के लिए आर्थिक साहिता परदान की जाती है जिसके मादिम से महिलाओं सिलाई मसीन खरीद कर सिलाई का कारिय सीख सकती है और सिलाई का कारिय करके स्वेम आत्तम निर्वर बन सकती है फिरी सिलाई मसीनी ओजना 2024 के अंतरगत सिलाई मसीन खरीदने के लिए महिलाओ को 15,000 रुपई की रासी परदान की जाती है जिनको सीधे महिला के बैंक खाते में ट्रांसपर किया जाता है अगर आप भी एक महीला है और सिलाई मसीन खरीदने के लिए सरकार की तरफ से 15,000 रुपे की आर्थिक साहिता पराप्त करना चाते हैं तो इस वीडियो को पुरा दिहान पूर अग देखे फिरी सिलाई मसीनी ओजना 2024 ओनलाइन अपलाई इस योजना से पराप्त आर्थिक साहिता की मदद से महीला अपने लिए सिलाई मसीन खरीद सकती है और सिलाई का कार्या सीख कर अपने परिवार का बरणफोसन कर सकती है पिम विश्वकरमा सिलाई प्रकार की महिलाओं के एंतरगत गरामिन और सहरी दोनों परकार की महिलाओं को इसी प्रकार की महिलाओं को इसलिए किया गया है क्योंकि कपड़ा इंसान के मूलबूत आउसेकता होती है और सबसे ज़्यादा जरूरत भी इसी की होती है इसलिए सर्मिक प्रिवार की महिलाई बेरोजगान न रहे और सिलाई का कार्य करके वह अपना गुजरा चला सके फिरी सिलाई मशीनी ओजना का मुखे उद्दे से इसी ओजना के माद्यम से सरकार महिलाओ को आतम निर्बर बनाना चाती है और उसकी सामाने आउसेकताओ के लिए किसी और के उपर निर्बर न रहना पड़े इसलिए सरकार के दवारा यह कदम उठाया गया है सिलाई मशीनी ओजना के एंतरकत महिलाई सिलाई सिखा सकती है और पेसे कमा सकती है इसी ओजना के दवारा महिलाई स्वयम का सिलाई परसिक्षन के अंदर दुरू कर सकती है और महिलाओ को भी सिलाई का कार्य सिखा सकती है इस कारीय को महिलाई गर में बेट कर अपने घर के कारीय के साथ कर सकती है सिलाई मशीनी ओजना में आविधन के लिए पातरता प precio महिलाओ को यह सिजना का लापदान किया जाता है महिला पूर्ण रूप से अबार्त देश के निवासी होनी चाहिए महिला के परिवार की वार्षी काई दो लाक रुपई से कम होनी चाहिए महिला के परिवार में कोई भी सदे से सरकारी से ओवा में कारियरत नहीं होना चाहिए महिला सामानी सिलाई का कारिय जानती हो महिला के पास पहचान पत्तर बेंग संबंदी डोकोमेंट्स होने चाहिए महिला के पास स्वयम का बेंग खाता होना चाहिए महिला के आयू 18 वरस से लेकर 40 वरस के मद्दे होनी चाहिए फिरी सिलाई मशीनी ओजना के लिए आवसे डोकोमेंट्स जैसे आदार कार्ड, मॉबाइल नमबर, बेंक खाता, पहचान पत्र, अकाउंट नमबर, आई अपसी कोड, आई परमान पत्र, विकलांग सार्टिफिकेट, विकलांग होने की स्तती में फिरी सिलाई मशीनी ओजना दोजार चोईस में आवेदन कैसे करें फिरी सिलाई मशीनी ओजना में आवेदन करने के लिए आपको सबसे पहले पीम विस्वकरमा यजना की ओपीसियल वेबसाइट पर जाना होगा इसके बाद आप ओपीसियल वेबसाइट के हॉमपेज पर पहुंच जाएंगे वेबसाइट के होंपेज बर सिलाई मशीनी होजना के चेतर में जाए लिंक पर किली करने के बाद अपलाई नाव विकल्प को चुने इसके बाद आपके सामने फिरी सिलाई मशीने एपलिकेशन खुल जाएगा मॉबाइल नमबर और आदार कार नमर दर्ज करे पहचान सम्मंदी जानकारी दर्ज करे इसके बाद बैंक खाते से सम्मंदी जानकारी दर्ज करनी होगी अकाउंट नमर दर्ज करे आई अपसी कोड दर्ज करे बैंक साका दर्ज करे इसके बाद डोकुमेंट्स जो मांगे गए हैं उनको स्केन करके अपलोड करे डोकोमेंट्स अप्लोड करने के बाद सम्मिट विकल्प के मादेम से आप आवेदन फॉम को सम्मिट कर सकते हैं इस परकार से आप फिरी सिलाई मशीन योजना दोजार चोई सप्लाई कर सकते हैं आवेदन करने के बाद विश्वकर्मा योजना कस्टमर के एर दवारा आपका आवेदन फॉम चेक किया जाएगा सबी आवसे डोकॉमेंट्स और पातरता सही होने की स्थती में आपके खाते में 15,000 रुपे की आर्थिक साहितारासी बहेद दी जाएगी 15,000 रुपे की इस आईतारासी के मादेम से आप सिलाई मशीन खरीज सकते हैं इस परकार आप बिलकुल फिरी सिलाई मशीनी ओजना का लाप राप कर सकते हैं इस वीडियो के माद्यम से हमारे दवारा पीम विश्वकरमा योजना के अंतरकत मिलने वाले फिरी सिलाई मशीनी योजना को किस परकार लिया जा सकता है इसके बारे में विस्तार से जानकारी परदान किये जिसके अंतरकत हमारे दवारा सिलाई मशीनी वजना के लिए आवसे डौकोमेंट्स पातरता और किस परकार से सिलाई मशीनी वजना में आवेदन कर सकते हैं सबी की विस्तार पूरग जानकारी दी है आसा करते हैं कि हमारे दवारा दी गई जानकरी आपके लिए उपियोगी रही होगे और आप भी फिरी सिलाई मशीनी वजना में आविदन कर पाये होंगे अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ सेर जरूर करे